पिछले एपिसोर्ड में अजवाइन के छोटे छोटे बीजों के जरिये आप मोटापा और पेट की विमारियों से छुटकारा कैसे पाईं देख चुके हैं आज उसी सिलसले को आगे बढ़ाते हुए देखन में छोटन लगे लेकिन कमाल के अजवाइन के कुछ और बोनों के बादे हम आपको पताएंगे अजवाइन से मुहासों की छुटकी अब तो आप यह जानी गएं कि अजवाइन डाइडिशन की करता है जाहिर है कि अगर पेड़ साफ होगा तो मुहासे नहीं आएगे अगर आपके चारे पर मुहासे हैं तो दही के साथ भोड़े से अजवाइन पीस कर इस लेप को चारे पर लगाएं जब लेप सुख जाए तब इसे कर्ण पानी से साफ कर लेगे कुछी दिनों में मुहासे गायब हो जाएगे अजवाइन से सर्दी, चुखाम और खासी की चुटी अगर आपके खासी थीक नहीं हो रही है तो अजवाइन का पानी बहुत फायदा मन्द होगा इसके लिए अजवाइन को पानी मिला कर उबाल ले इन में काला नमक मिला कर जवाइन से गटिया की चुटी जी हाँ, अजवाइन के जुटन की पोटली बनागा गुटों में सेखनी के वाइबे होते हैं अगर इससे भी आराम नहीं मिल रहा तो अजवाइन के रस में सोट मिला कर पीरे से भी गटिया करो ठीक हो जाता है अजवाइन से मसूडों की सूजन का इलाज अगर मसुडू में सुचन को पुने पानी में अजवाइद के तेली की कुष्पी रूं दिला गर्ड कुला कटी से अराम दिलेगा। इसके अलावा अजवाइद को कुम दड़, इसमें प्रस कटी से मसुडू के दर्द और सुचन में रहत मिलती है। अक्सर महिलाओं को पीरियेट्स में दर्द में निकायत करती है, तो अजवाइन से पीरियेट्स के दर्द से विछो करब पाये जा सकता है, कैई महिलाओं को पीरियेट्स के वंद कमर उपेर के निचले हिस्से में बहुत दर्द होता है, ऐसे में कुणकुना पानी के साथ कर दो जादा हो इसका इसमाल नहीं करना चाहिए